Hello guys, welcome to my YouTube channel coding experiment. तो फ्रेंड्स, आज मैं लेके आया हूँ Compiler और Interpreter, इन दोनों में क्या डिफरेंसेस है। कल के Video में मैंने JAVA language और C++ language में क्या डिफरेंसेस है ये हमने डिस्कस किया रहा, पर आज के Video में हम Compiler और Interpreter ये दोनों क्या हैं, इसमें क्या-क्या डिफरेंसेस हैं इन दोनों में, आज हम इस Video के माध्यम से समझने वाले हैं। तो फ्रेंड चलिए Video को स्टार्ट करते हैं। Compiler, Compiler में जो होता है वो इनपुट कैसे लेता है। Compiler take entire program as input at a time. तो फ्रेंड जो Compiler होता है वो पूरे प्रोग्राम में सिर्फ एक बार इनपुट लेता है, और वहीं जो Interpreter है वो क्या करता है, Interpreter take single instruction at input at a time. जो Interpreter होता है वो इंस्ट्रक्शन के रूप में, एक सिंगल इंस्ट्रक्शन के रूप में सिर्फ एक बार इनपुट लेता है, और जो Compiler है वो पूरे प्रोग्राम में सिर्फ एक बार इनपुट लेता है। वहीं Interpreter की बात करें तो वो सिंगल इंस्ट्रक्शन में जो इनपुट है वो एक बार में ले लेता है। आगे चलते हैं हम आउटपुट, Compiler और Interpreter के जो आउटपुट है उसमें क्या डिफरेंस है। तो intermediate object code is generated, जो Compiler है वो इंटरमीडिएट ऑब्जेक्ट कोड को उत्पन्न करता है, यानी कि जनरेट करता है आउटपुट देते समय। Interpreter क्या करता है, no intermediate object code is generated. जो Interpreter है वो कोई भी इंटरमीडिएट ऑब्जेक्ट कोड जनरेट नहीं करता है। आगे हम चलते हैं स्पीड, Compiler और Interpreter में की स्पीड में क्या डिफरेंसेस है। तो Compiler जो है it execute condition control statement fastly. जो Compiler होता है वो कंडीशन स्टेटमेंट है ना, जिसके वजह से वो बहुत ही फास्टली वर्क करता है। Compiler में कंडीशनली स्टेटमेंट हो, होता है, if statement, if else statement है ना, इसके वजह से जो इसकी स्पीड है वो फास्टली होते हैं। अब बात करें हम Interpreter की, तो ये क्या करते हैं, it execute condition control statement so then Compiler. जो Interpreter होता है इसमें भी कंडीशनर कंट्रोलर के मदद से तो ये प्रोग्राम एग्जीक्यूट होता है, पर ये जो है Compiler से बहुत ही स्लो होता है। आगे हम चलते हैं एरर। Compiler और Interpreter में जो एरर आता है तो एरर की वजह से इन दोनों में क्या डिफरेंसेस है, चलिए आगे देखते हैं। Compiler जो है it's display error after entire program is check. तो Compiler जो है क्या करता है, कि ये जब पूरा जो प्रोग्राम है वो डिस्प्ले हो जाता है, उसके बाद जो प्रोग्राम्स के एरर हैं उसको ये डिस्प्ले करता है। और वहीं जो Intetpreter है वो क्या करता है, it's display error after each instruction interpreted if any. यदि इसमें कोई त्रुटि मिलती है या कोई भी इसमें एरर मिलता है तो ये प्रत्येक के बाद त्रुटि प्रदर्शित कर देता है। यानी जब भी अगर हम कोई इंस्ट्रक्शन देते हैं और हमें कोई एरर मिल जाता है तो ये क्या करता है, ये उसे प्रदर्शन कर देता है, डिस्प्ले कर देता है। नेक्स्ट हम चलते हैं कि Programming language में एग्जाम्पल, Compiler का जो Compiler का यूज हम कौन से Programming language में करते हैं और जो Intetpreter है उसका यूज हम किस Programming language में करते हैं। तो जो Compiler है उसका यूज हम C Language, C plus plus, C hash, TypeScript, इन Programming language को हम Compiler में रन कराते हैं, ये एग्जीक्यूट कराते हैं। और जो Intetpreter है उसको हम P H P, Ferry, Python, Ruby, U, इन सबको एग्जीक्यूट कराने के लिए, रन कराने के लिए हम Intetpreter का यूज करते हैं। तो फ्रेंड, आज के Video में हमने ये डिस्कस किया कि Compiler और Intetpreter इन दोनों में क्या डिफरेंसेस हैं। Thank you for watching.